सर्दी का मौसम हो और हम मटर आलू ना खाएं, ये कैसे हो सकता है। तो अभी तक मैंने mataralookisabji जो है वो अपलोड नहीं की थी, तो आज आपके लिए मैं ले आई हूँ mataralookisabji। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक बर्तन ले लेना है जिसमें आपको तेल डालना है। तेल के अंदर हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और एक चम्मच साबुत जीरा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। और प्याज डालने के बाद अब हम इसे अच्छे तरीके से एक से दो मिनट चला देंगे जब तक प्याज हल्की नरम नहीं पड़ जाती। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, उसे भी हम अच्छी तरीके से चला देंगे। थोड़ी देर चलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर। अगर छोटे साइज़ के हैं तो आप दो डाल सकते हैं। और फिर इसे हम अच्छी तरीके से चला देंगे, टमाटर हल्का नरम हो जाए। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। बहुत ज़्यादा आपको मसाला नहीं डालना है। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर डालने के बाद हम इसमें तीन से चार हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को मैंने काटा नहीं है, अगर आपको तेज़ और चाहिए तो आप आधा आधा इसे काट कर डाल सकते हैं। ऐसे ही डालेंगे तो टेस्ट एकदम बैलेंस आएगा। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से चला देंगे लगभग दो से तीन मिनट तक। और फिर उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। फिर एक चुटकी हम इसमें हींग डालेंगे जो इसका जो टेस्ट है और अच्छा कर देती है। और फिर उसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से चला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार मीडियम साइज़ के कटे हुए आलू। अगर आपको ठंडी के मौसम में नए आलू मिल जाते हैं तो वो इसका टेस्ट और दुगना कर देते हैं। तो आलू को इस तरीके से काट लिया था, इसमें डाल दिया और अब हम इसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। अब हम इसे कम से कम दो से तीन मिनट तक ढक कर रख देंगे। इस पे ढक्कन ढक देंगे ताकि आलू भी हल्का सा गल जाए और सारे मसाले अच्छी तरह से पक जाएं और तेल इसमें अलग हो जाए मसाले से। तो यानी ये अच्छे तरीके से मसाले पक चुके हैं। अब हमने ढक्कन खोल के देखा, तेल देखिए हल्का हल्का सा अलग हो चुका है, ऊपर आ गया है। हमने इसे अच्छी तरीके से चला दिया। जब आपको तेल और मसाला अलग अलग दिखने लगे तब हम इसमें डालेंगे पानी। तो एक कप मैंने इसमें पानी डाल दिया ताकि आलू जो है और अच्छी तरीके से गल जाए। पानी डालने के बाद हम इसे दोबारा अच्छे तरीके से एक बार चलाकर इस पर दोबारा ढक्कन ढक देंगे ताकि आलू जो है वो अच्छी तरीके से पक जाए। तो दो से तीन मिनट इसे ढक्कन ढक कर रख देंगे। अब हम इसे खोल कर देखेंगे तो देखिए पानी भी अच्छी तरीके से सूख चुका है, तेल भी अच्छी तरीके से ऊपर आ गया है। अब इसमें बारी आती है मटर डालने की। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। मटर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना आप चाहें।
तो ये इसमें मैंने मटर डाल दिया। अब हम इसे अच्छी तरीके से दोबारा चला लेंगे और चलाकर हम इसमें जितना पानी डालना चाहें, आलू जो है वो 50 परसेंट गल चुका है 50 परसेंट और मटर और आलू गलाने के लिए हम इसमें लगभग तीन कप पानी डाल देंगे। आप चाहें तो और कम पानी डाल सकते हैं, जितना आपको इसमें gravy चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती होगी। अगर अच्छी लगती होगी तो SBSCRIBE, शेयर और लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो अब मैंने इसे अच्छी तरीके से चला दिया है। दोबारा हम इस पर ढक्कन ढक देंगे और इसे अच्छी तरीके से पकने देंगे करीब तीन से चार मिनट मीडियम फ्लेम पे। तीन से चार मिनट हो चुका है। मुझे इसकी gravy इतनी ही चाहिए थी। अब मैं इसे चलाकर देख लूँगी और ये भी चेक कर लूँगी कि आलू पूरी तरीके से गल चुका है या नहीं गल चुका है। तो एक चम्मच की मदद से मैं इसे चेक कर लूँगी आलू को। तो पहले मैंने फोक लिया और देखिए इस तरीके से मैंने इसे तोड़कर देखा और तोड़ के देखा तो वो ईजीली जो है टूट रहा था आलू। इसका मतलब ये है कि आलू अच्छी तरीके से गल चुका है। मुझे नहीं लगता ऐसा कोई है जिसे mataralookisabji पसंद नहीं है, ख़ास तौर पे सर्दी के मौसम में और बाकी मौसम में आप फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी कसूरी मेथी और कसूरी मेथी के बाद हम इसे अच्छी तरीके से चला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना भी डालें, ये इसका फ्लेवर और अच्छा कर देता है। और गरम मसाला पाउडर डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से एक बार चला लेंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ढक के रख देंगे ताकि गरम मसाले की जो खुशबू और फ्लेवर है वो इसमें पूरी तरीके से सब्जी में आ जाए। और फ्लेम को कर दिया है ऑफ। अब चलिए कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो देखिए ये हमारी जो mataralookisabji है, ठंडी के मौसम में गर्मा-गर्म मटर आलू का सब्जी तैयार है। आप इसे जिस चीज़ के भी साथ खाएं ये बहुत अच्छी लगती है। ख़ास तौर पे मुझे ये पूड़ियों के साथ बहुत अच्छी लगती है और अगर उसमें आम का अचार हो और पूरी हो तो बहुत मज़ा आ जाता है खाने में। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अब हम इसमें बारीक कटी हुई ऊपर से थोड़ी धनिया की पत्ती डाल देंगे। ये सब्ज़ी बहुत अलग-अलग तरीके से बनती है। आप इस तरीके से बना के एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सब्ज़ी, ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को शेयर, SBSCRIBE और लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye, take care.